नमस्कार दोस्तों, ECO Academy Channel में आप सभी का स्वागत है और मैं प्रतीक कुमावत आप लोगों के सामने फिर से आ गया हूँ daily current affairs लेके। तो जो आज का current affairs है उसके अंदर हम देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट सवाल जो कि आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ की हेडलाइन से बन सकते हैं। तो हम बढ़ते हैं आज के हमारे लेक्चर की तरफ। जिन दोस्तों ने ECO Academy Channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो वो लोग ECO Academy Channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ECO Academy लेकर आता है आप सभी के लिए यूजीसी नेट और जीके current affairs के लेक्चर्स। तो हम बढ़ते हैं आज के हमारे लेक्चर की तरफ। तो जो आज का लेक्चर है वो current affairs की क्विज़ की तरह मैंने डिज़ाइन किया है, जिसमें मैंने आज की इम्पोर्टेंट पांच हेडलाइंस को रखा है। तो तो हम शुरू करते हैं हमारा ये लेक्चर हमारी पहली हेडलाइन के साथ। तो हमारी पहली आज की हेडलाइन है वो है वह देश जहां कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच राष्ट्रीय चुनाव आयोजित किए गए। तो दोस्तों इन चार ऑप्शंस में से आपको उस देश के बारे में बताना है जहां पर रिसेंटली अभी 16 अप्रैल 2020 को ही राष्ट्रपति चुनाव आयोजित किए गए हैं। दोस्तों ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अभी पूरे वर्ल्ड में कोरोना महामारी के कारण कोई भी कार्यक्रम जो कि सोशल गैदरिंग से रिलेटेड हो सब पर रोक लगाई गई है और काफ़ी सारे देश जो है वो लॉकडाउन की स्थिति में है। तो 16 अप्रैल 2020 को दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति मून जेई की सत्ताधारी लोकतांत्रिक पार्टी ने 180 सीटों पर चुनाव जीता था। इस चुनाव प्रक्रिया के तहत पहली बार नागरिकों को सैनिटाइजर का उपयोग करने और प्लास्टिक के दस्ताने और फेस मास्क पहनना निर्देशों में आवश्यक रखा गया था। और इसी चुनाव में पहली बार 18 वर्ष तक के बच्चों को मतदान करने की भी अनुमति प्रदान की गई थी। दूसरा सवाल, यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड सिटीज़ डे के अवसर पर भारत के किस शहर को रचनात्मक शहरों के नेटवर्क में शामिल किया गया? ऑप्शन है इसमें मुंबई, दिल्ली, मैसूर और आगरा। इसका जवाब, वर्ल्ड सिटी डे हर वर्ष 31 अक्टूबर को मनाया जाता है और वर्ल्ड सिटी डे 31 अक्टूबर 2019 के अवसर पर यूनेस्को ने भारत के मुंबई और हैदराबाद समेत विश्व के छियासठ शहरों को रचनात्मक शहरों के नेटवर्क में शामिल किया है। इस कैटेगरी में मुंबई को क्रिएटिव सिटी ऑफ फिल्म्स और हैदराबाद को क्रिएटिव सिटी ऑफ गैस्ट्रोनॉमी के रूप में नामित किया गया है। तो इस सवाल में यदि मुंबई के साथ हैदराबाद ऑप्शन में होता तो दोनों ऑप्शन सही होते, या फिर मुंबई की जगह हैदराबाद होता तो वो ऑप्शन भी सही होता। तीसरा सवाल, मात्र 19 दिनों में 50 मिलियन डाउनलोड तक पहुंचने वाला विश्व का प्रथम मोबाइल एप्लीकेशन कौन सा है?
तो दोस्तों, कोरोना महामारी से लड़ने के लिए भारत सरकार ने हाल ही में आरोग्य सेतु नाम की एक मोबाइल एप्लीकेशन जारी की है। इसी मोबाइल एप्लीकेशन को लेकर 15 अप्रैल 2020 को नीति आयोग द्वारा यह घोषणा की गई है कि आरोग्य सेतु कम से कम 50 मिलियन से अधिक डाउनलोड तक पहुंचने वाला दुनिया का पहला मोबाइल एप्लीकेशन बन गया है। चौथा सवाल, वह देश जिसे एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप मेजबानी के लिए चयनित किया गया है। चार ऑप्शंस हैं जापान, भारत, दक्षिण कोरिया और Indonesia. National sports federation of India ने हाल ही में यह घोषणा की है कि वह नवंबर दिसंबर 2020 में आयोजित होने वाली एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप की मेजबानी कर रहा है। एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप एक द्विवार्षिक घटना है जो कि वर्ष में दो बार आयोजित की जाती है। साथ ही साथ आपको इसमें यह भी ध्यान रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ में भारत का प्रतिनिधित्व national sports federation of India द्वारा ही किया जाता है। पांचवा सवाल, वायुमंडलीय अध्ययन हेतु S C I S A T उपग्रह का प्रक्षेपण किस अंतरिक्ष अनुसंधान एजेंसी द्वारा किया गया था? इसके ऑप्शंस हैं NASA, ISRO, Canadian space agency, European space agency. S C I S A T उपग्रह को कैनेडियन स्पेस एजेंसी ने ओजोन परत पर शोध के लिए विकसित किया था। इसका उद्देश्य वातावरण में मौजूद कणों पर गुजरते हुए सूर्य के प्रकाश के प्रभावों का अध्ययन करना था। हाल ही में कनाडा के मैकगिल यूनिवर्सिटी के खगोलवादियों ने S C I S A T उपग्रह द्वारा पृथ्वी के वायुमंडल का एक फिंगरप्रिंट बनाया है, जिसका उद्देश्य बाह्य अंतरिक्ष में मानव के रहने के अनुकूल ग्रहों का पता लगाना है। तो दोस्तों, ये थी आज की यानी 17 अप्रैल की इम्पोर्टेंट हेडलाइंस। यदि आपको आज की हमारी ये daily current affairs की वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें बताना ना भूलें। साथ ही यूजीसी नेट या फिर जीके current affairs की अन्य वीडियोस के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए ECO Academy चैनल। तब तक के लिए धन्यवाद।